पवनी तालुका के गोसेखुर्द में राष्ट्रीय परियोजना पर काम लगभग पूरा हो गया है। विदर्भ सिंचाई विकास निगम की पिछले सप्ताह हुई बैठक में पूरी क्षमता से सिंचाई के लिए परियोजना का जलस्तर बढ़ाने का निर्णय लिया गया।
इसके परिणाम स्वरूप बांध का जलस्तर 245.50 मीटर बढ़ने के बाद अनुमान लगाया जाएगा कि अड़ियाल क्षेत्र में बैकवाटर बहना शुरू है। परियोजना में जल संग्रहण बढ़ने से किसानों की चिंता और बढ़ गई है। इस परियोजना ने भंडारा जिले के 104 गांवों को प्रभावित किया है। कुल मिलाकर 34 और आंशिक रूप से 70 गांव हैं। 34 गांवों में 70% कृषि भूमि और 70 गांवों में 50 से 60% कृषि भूमि प्रभावित हुई है। अब तक जलस्तर 243 दावड़ी पार में जलस्तर के पत्थर को पार कर बैंक वाटर के रूप में खेत में प्रवेश कर चुका है। अगर जलस्तर बढ़ता है तो कई तरह की समस्याएं पैदा हो सकती हैं। जलापूर्ति योजना की ओर जाने वाली सड़कें, कब्रिस्तान की सड़कों पर पानी होगा। वर्तमान में कई खेतों में पानी भर गया है और बिजली के खंभे 10 फीट पानी में डूब गए हैं। रोहिता पानी के नीचे जाने से भी डरता है। इन समस्याओं के समाधान से पहले ही परियोजना का जलस्तर बढ़ रहा है, जिससे क्षेत्र के किसान चिंतित है। कई बंजर कृषि भूमि में भी बाढ़ आएगी और किसानों को भारी नुकसान होगा। संबंध में जिलाधिकारी को बयान देने के बाद प्रशासन जांच कर रहा है। गोस परियोजना का जलस्तर बढ़ रहा है, लेकिन अभी भी कई किसानों की जमीन का अधिग्रहण नहीं किया गया है, इसलिए पानी खेतों में रिस रहा है। गलत सर्वे के चलते जलस्तर बढ़ने से कई खेत जलमग्न हो गए हैं। किसानों को उचित मुआवजा दिया जाए। जलस्तर का सर्वेक्षण करके अधिकांश कृषि भूमि का भी अधिग्रहण किया गया था। कुछ किसानों का कहना है कि पानी के स्तर पर खान का सर्वे गलत है, इसलिए जल स्तर का पुनः सर्वेक्षण और संपादन करने की मांग की जा रही है। वह संपादित खेत में खेती भी कर रहा था। अब जब जल स्तर बढ़ रहा है तो यह पूरा खेत पानी के नीचे जा रहा है। इससे किसानों को भारी नुकसान होगा। पवनी से BCN news के लिए प्रदीप घाटगे की रिपोर्ट।